Hello everyone, welcome back to the channel. आज हम रिवाइज़ करने वाले हैं सप्लीमेंट्री इंग्लिश के लेसन्स और इससे पहले भी कुछ सब्जेक्ट के रिवीजन लेक्चर्स मैंने ऑलरेडी अपलोड कर रखे हैं, तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखे हो तो उसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखी है, आप वहाँ से जाकर उसे चेक कर सकते हो। आपको सप्लीमेंट्री इंग्लिश में पांच तरीके के स्किल्स सीखने हैं। सबसे पहले प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल, फिर इंटरव्यू स्किल्स, फिर adaptability skills, non verbal communication skills और रिटन कम्युनिकेशन स्किल्स। सभी स्किल्स में आपको एक एक स्टोरी दी गई है जिसको आपको पढ़ना है, उसे एनालाइज करना है और उसमें से कुछ चीज़ें सीखनी है। तो सबसे पहली जो प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल है उसमें आपकी स्टोरी है the lookout man by Nicholas Bentley. ये कहानी है विलियम मॉरिस की, जो कि 53 ईयर ओल्ड बंदा है और वो एक मैरिड मैन है और उसकी एक बेटी भी है जो कि उसकी एक बेटी भी है और वो भी मैरिड है। विलियम मॉरिस को पढ़ने का बहुत शौक़ था, रीडिंग का बहुत शौक़ था, इसलिए उन्होंने अपने जीवन के 30 साल पढ़ने में ही बिता दिए थे। उन्हें डिटेक्टिव फिक्शन पढ़ना बहुत पसंद था और वो साथ में रेजनियर्स के एंटिक ज्वेलरी शॉप में काम करते थे। उनके साथ एक लड़की जिनका नाम था मिस सस्किंड, वो एक असिस्टेंट के रूप पे वहाँ पर काम करती थी और वही मिस्टर रेजनियर सिर्फ बड़े कस्टमर्स को या जो स्पेशल कस्टमर रहते थे उनको उनको अटेंड करते थे। एक दिन जब विलियम मॉरिस शॉप की विंडो को रिड्रेस कर रहे थे तभी उन्होंने नोटिस किया कि एक लड़की विंडो की तरफ घूर रही है। उसने येलो ओवरकोट पहन के रखा और उसके येलो बाल भी थे। उन्होंने विलियम मॉरिस ने काफ़ी देर तक उसे देखा और तभी बीच में एक कस्टमर ने उन्हें इंटरैप्ट इंटर इंटरप्ट कर दिया, जो कि थर्टी ईयर थर्टी या फोर्टी ईयर्स का होगा। उस कस्टमर ने विलियम मॉरिस को कुछ रिंग के तरफ इशारा करते हुए बोला कि मुझे इसके बारे में बताओ, ये कितने प्राइस की है। आ, ऐसा उसने विलियम मॉरिस से पूछा। विलियम मॉरिस को उसकी बातों से लगा कि उसे एंटिक उस कस्टमर को एंटिक ज्वेलरीज के बारे में कुछ ज़्यादा जानकारी नहीं है, क्योंकि वो ज्वेलरीज के प्राइस के हिसाब से उसकी प्राइस को देखकर ज्वेलरी को जज कर रहा था। इतने सारे एंटिक रिंग्स में एक ऐसी भी रिंग थी जो कि सेवनटीन्थ सेंचुरी की थी और वो मिस्टर रेजनियर को काफ़ी पसंद थी और इसीलिए उन्होंने उस रिंग की कीमत भी बहुत रखी थी।
कुछ ही देर में कस्टमर ने उस रिंग पे पॉइंट आउट किया और थोड़े ही देर में, मतलब कुछ सेकंड्स में ही विलियम मॉरिस का ध्यान थोड़ा सा इधर उधर हुआ तो उस सेके, कुछ सेकंड्स में ही वो रिंग गायब हो चुकी थी। उन्होंने, विलियम मॉरिस ने अपने सत्रह साल के एक्सपीरियंस में कभी भी ऐसा इंसिडेंट होते हुए नहीं देखा था। विलियम मॉरिस को पता था इस इंसिडेंस के पीछे कहीं ना कहीं ये कस्टमर का हाथ है, बट वो डायरेक्टली उन्हें नहीं बोल सकता था कि इसमें आपका हाथ है या आप, आपने चोरी किए हो। और तभी शॉप में एक और कस्टमर आई जो कि एक गर्ल थी, जिन्होंने जिन्होंने विलियम मॉरिस को एक चीफ ब्रेसलेट दिया ताकि वो रिपेयर कर सके। विलियम मॉरिस सरप्राइज थे। विलियम मॉरिस को आश्चर्य हुआ कि क्यों इस पे इतना खर्च करना, एक चीफ ब्रेसलेट पे इतना खर्चा क्यों करना। और उन्होंने नेगेटिवली रिप्लाई दे दिया कि हम नहीं रिपेयर करते हैं टूटी हुई ज्वेलरीज। अभी भी विलियम मॉरिस के दिमाग में वो खोई हुई रिंग चल ही रही थी। विलियम मॉरिस ने उस लड़की को कुछ देर के लिए रुकने के लिए कहा, बट उसने उनकी एक भी बात नहीं सुनी। ऐसे ट्रीट किया कि जैसे उसे, उसने कुछ सुना ही ना हो और वहाँ से निकलने लग गई। तो तब विलियम मॉरिस ने उन्हें रोकते, उस लड़की को रोकते हुए बोला कि अगर तुम अब रुकी नहीं तो मैं अलार्म बजा दूंगा और उसके उसके सामने जो डोर है वो ऑटोमेटिकली लॉक हो जाएगा। तो ये सुनते ही वो लड़की रुक गई और उससे विलियम मॉरिस ने बोला कि रिंग वापस करो, बट वो पहले तो सुन नहीं रही थी, बाद में उसे रिंग वापस करनी ही पड़ी। लड़की का चेहरा काफ़ी पेल हो चुका था, वो काफ़ी डर चुकी थी, पर इतने प्रॉब्लमेटिक सिचुएशन में भी विलियम ने इतने सारे कस्टमर्स के बीच भी अपनी खोई हुई रिंग, अपने शॉप से खोई हुई रिंग वापस मिला ली उस लड़की से, ना कि उन्होंने, अगर कोई और वहाँ पर शॉपकीपर होता तो एक बार शायद वो नहीं भी निकाल पाता रिंग जिसके पास भी है उसके पास से, बट इन्होंने अपना ऑब्जर्वेशन स्किल यूज़ करके सारी चीज़ें अच्छे से ऑब्जर्व करी और वहाँ पर अपना इंटेलिजेंस लगाकर प्रॉब्लम को काफ़ी अच्छे तरीके से सॉल्व किया। तो इस लेसन से हमें यही सीख मिलती है कि प्रॉब्लमेटिक सिचुएशन में भी आपको किस तरीके से सिचुएशन फेस करनी है और प्रॉब्लम सॉल्व करने हैं। अगर वो ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं कर पाते तो उसका सारा ब्लेम विलियम मॉरिस पे आ जाता और इसीलिए प्रॉब्लम सॉल्व करना काफ़ी इम्पोर्टेंट था, जो कि उन्होंने किए भी। नेक्स्ट आपका नेक्स्ट स्किल है आपके लिए इंटरव्यू स्किल्स। इसमें आपको स्टोरी दी है the lighthouse keeper of Aspinwall by Henryk Sienkiewicz. इस स्टोरी में आपको स्काविंस्की के बारे में बताया है, जो कि एक सेवेंटी इयर्स ओल्ड मैन है, जो जाते हैं जॉब इंटरव्यू देने, जो लाइट हाउस कीपर के जॉब के इंटरव्यू के लिए जाते हैं। इस लेसन में आपको इंटरव्यू स्किल्स के बारे में बताया कि किस तरीके से इंटरव्यू स्किल्स के ज़रिए आप कोई भी जॉब आसानी से पा सकते हो। यहाँ पर जैसे कि स्काविंस्की हाउस कीपर लाइट हाउस कीपर के जॉब के लिए गए हैं, बट लाइट हाउस कीपर का जॉब कोई आसान जॉब नहीं है, उन्हें काफ़ी सारी मेहनत करनी पड़ती है। लाइट हाउस कीपर की जॉब काफ़ी इम्पोर्टेंट है, क्योंकि अगर लाइट हाउस कीपर नहीं रहेगा तो फिर वेसल्स को काफ़ी काफ़ी दिक्कतों का सामना पड़, करना पड़ेगा, खासकर रात के समय जब वो वहाँ से गुजरेंगी तब। ना ये जॉब करना कठिन है, उतना ही इस जॉब के लिए एक सही बंदा ढूंढना भी कठिन है, क्योंकि इसके लिए एक हेल्दी और स्ट्रॉन्ग मैन चाहिए और साथ ही में वो कॉन्शियस होना चाहिए, उसे उसका ध्यान हमेशा रहना चाहिए। ऐसा नहीं होना चाहिए कि वो सो गया बीच में। पर वहाँ पर काफ़ी कम लोग थे जॉब के पोस्ट के लिए। क्यों? क्योंकि ऐसे ऐसी लाइफ कोई भी जीना नहीं चाहता, क्योंकि उस उनकी लाइफ एक प्रिजनर के लाइफ की तरह हो जाती है, जहाँ सिर्फ आपको उसी आइलैंड पे रहना पड़ता है, आप वो आइलैंड छोड़ भी नहीं सकते संडे के अलावा, और आपका बाहर लोगों के साथ कोई कनेक्शन नहीं रह पाता है, आपको सिर्फ अकेले में रहना पड़ता है, बोरिंग लाइफ जगनी जीनी पड़ती है। स्काविंस्की को ये सारी दिक्कतें पता थी कि क्या प्रॉब्लम्स आती हैं इस जॉब में, फिर भी वो इस इंटरव्यू के लिए रेडी रहते हैं क्योंकि उन्हें कोई प्रॉब्लम नहीं होती है ये लाइफ जीने में। तो थोड़ी बहुत नॉलेज तो उन्हें पहले से होती है लाइट हाउस कीपर के जॉब के लिए, बट वो रिक्वायर्ड नॉलेज गैदर करते हैं थोड़ी बहुत इधर उधर से पता करके, और फिर वो सोचते हैं कि ये जॉब मेरे लिए परफेक्ट है, और वो वहाँ जाते हैं इंटरव्यू देने के लिए। और इंटरव्यू लेने वाले थोड़े से हैरान रहते हैं कि क्योंकि वो सेवेंटी ईयर्स ओल्ड है, और क्योंकि स्काविंस्की सेवेंटी ईयर्स ओल्ड है और जो इंटरव्यू ले रहे हैं उनका नाम है मिस्टर आइसैक फैल्कॉन ब्रिज। तो वो बोलते हैं कि आपको ये जॉब सूट होगी या नहीं होगी, because हमें एक हेल्दी और स्ट्रॉन्ग बंदा चाहिए जो कि टावर पे दिन में काफ़ी बार चढ़ उतर सके। तब स्काविंस्की बताते हैं कि मैं इतना स्ट्रॉन्ग हूँ कि मैं चढ़ उतर सकता हूँ, मेरे पैरों में उतनी शक्ति है कि मैं टावर पे नंबर ऑफ टाइम्स चढ़ उतर सकता हूँ। और स्काविंस्की की सारी बातें सुनकर मिस्टर आइसैक को लगा, मिस्टर आइसैक काफ़ी इम्प्रेस हुए और उनकी ऑनेस्टी देखकर वो काफ़ी ज़्यादा खुश हो चुके थे स्काविंस्की से और उसका इसी वजह से स्काविंस्की को ये जॉब मिल गई। तो इसीलिए स्काविंस्की को ऐसे सत्तर साल की इतने एजेड उम्र में भी जॉब जो चाहिए थी वो मिल गई और उन्होंने अपना इंटरव्यू काफ़ी अच्छी तरीके से पास कर लिया। स्काविंस्की को तो हमेशा से ही वो जॉब चाहिए थी, बट because but उनकी ओल्ड एज उनके सपनों के बीच में एक हर्डल बन रही थी, बट उन्होंने ये हर्डल भी क्रॉस कर लिया उनके इंटरव्यू स्किल्स का यूज़ करके। तो यहाँ पर हमें इंटरव्यू स्किल्स कैसे यूज़ करनी है हमें और हमारे हमारी ड्रीम जॉब हमें कैसे हासिल करनी है, यही इस लेसन में हमको देखने को मिला है। नेक्स्ट आपका स्किल है, नेक्स्ट स्किल हमारे पास है अडेप्टेबिलिटी स्किल। इसमें आपको स्टोरी दी है सेनर पेरोल की, जो कि लिखा है डब्ल्यू ई बैरेट ने। अडेप्टेबिलिटी स्किल्स यानी कि किसी भी सिचुएशन में खुद को ढाल लेना, उसकी एक स्किल, यानी कोई भी प्रॉब्लम आए, कोई भी सिचुएशन आए, उसमें अपने आप को किस तरीके से मैनेज कर लेना, किस तरीके से खुद को अडेप्ट कर लेना उस सिचुएशन में। तो इसमें स्टोरी है एक ऐसी कंपनी की जहाँ पर कुछ मैक्सिकन स्टॉकर्स रखे गए थे, मतलब अपॉइंट किए गए थे। वो स्टॉकर्स काफ़ी काफ़ी अच्छा काम करते थे, बट उन्हें हर दो हफ्तों में उन्हें पेरोल मिलता था, बट वो उसमें सेटिस्फाइड नहीं थे। उतने दिन वो रुक नहीं पाते थे, दूसरे पेरोल आने तक उनका पैसों का पैसों की नीड फुलफिल नहीं होती थी। तो उन्होंने हफ्ते के आधे तक ही, मतलब मिड वीक तक ही वो एडवांस मांगने लग जाते थे। तो कंपनी ने डिसाइड किया कि ये हमें स्टॉप करना पड़ेगा, हमें रोकना पड़ेगा कि ये हमेशा एडवांस मांगने आ जाते हैं लोग, एडवांस मांगने आ जाते हैं ये मैक्सिकन स्टॉकर्स, और इस वजह से पेपर वर्क भी काफ़ी बढ़ जाता है और इसीलिए वो एडवांस को तभी अलाउ करने की परमिशन देते हैं जब कोई इमरजेंसी हो स्टॉकर्स के घर। तब ये नोटिस देखते ही इतने सारी इमरजेंसी के एप्लीकेशंस आने लग जाते हैं कंपनी में, जैसे कि वाइफ बीमार है, बच्चे बीमार हैं, इसीलिए एडवांस चाहिए। तो इस तरीके के काफ़ी सारी इमरजेंसी एप्लीकेशंस आने लग जाती हैं। अब कंपनी को वापस से सोच में, कंपनी वापस से सोच में पड़ जाती है कि अब क्या करना चाहिए। तो इसीलिए वो एक और नोटिस निकालती हैं जिसमें वो कंपनी और एक नोटिस निकालती है जिसमें लिखा रहता है कि उन्हें स्टॉकर्स को तभी पेमेंट की जाएगी जब स्टॉकर्स को वैसे भी हर दो वीक में उन्हें पेरोल मिल ही रहा था, बट अगर उससे पहले आपको पेमेंट चाहिए तो आपको तभी पेमेंट मिलेगी जब आप जॉब क्विट करोगे, तब जॉब छोड़ दोगे तब। तो क्या अब स्टॉकर्स ने क्या दिमाग लगाया कि वो रोज़ जॉब छोड़ते थे, उन्हें पैसे मिल जाते थे, दूसरे दिन वो वापस वहाँ पर रीजॉइन हो जाते थे। तो ये ये भी एक प्रॉब्लम बन गया कंपनी के लिए। अब ये सिचुएशन को कैसे हैंडल करें, तो इस सिचुएशन में फिर वापस से एक नोटिस निकालती है कंपनी जिसमें ये बोला जाता है कि स्टॉकर्स को अगर वो क्विट करते हैं जॉब तो उन्हें अगले तीस दिन तक वापस से हायर नहीं किया जाएगा, वापस से उन्हें वापस से वो जॉब नहीं मिलेगी। तो अब क्या करने लगे स्टॉकर्स कि वो जॉब क्विट करते थे, पैसे लेते थे और फिर दूसरे नाम से, मतलब दूसरे किसी भी फर्जी नाम से जॉब लेने लग रहे थे। और इसके इस वजह से फिर कंपनी काफ़ी कंपनी को इसके बाद क्या करना चाहिए बिल्कुल नहीं सूझा। उन्होंने इसके बाद बिल्कुल भी नोटिस नहीं निकाले और इस टाइम मैक्सिकन्स इस जंग में जीत गए और हर सिचुएशन में हर अलग अलग नोटिसेस मिलती गई, बट उन्होंने अपने आप को अडेप्ट करते गए। हर एक नोटिस पे उन्होंने एक अलग विचार निकाल के उस पर काम किया और अपनी ना ही जॉब खोई ना ही पैसे सेक्रीफाइस किए। तो ये थी अडेप्टेबिलिटी स्किल्स की स्टोरी जिसमें उन्होंने कह दिखाया है कि किस तरीके से आपको अडेप्ट करना है हर सिचुएशन में, चाहे फिर कोई भी सिचुएशन क्यों ना आए। उसके बाद नॉन वर्बल कम्युनिकेशन स्किल्स में आपकी एक स्टोरी है जिसका नाम है अ रियल गुड स्माइल, जो कि लिखा है बिल नॉक्टन ने। अ रियल गुड स्माइल ये एक ये एक छोटे लड़के की स्टोरी है जिसका नाम है बिली। बिली के पेरेंट्स चाहते थे कि वो लोकोमोटिव शेड में एज एन अप्रेंटाइज काम करे। बिली को वो जॉब नहीं करनी थी क्योंकि बट उसके पेरेंट्स चाहते थे कि वहाँ पे वो काम करे क्योंकि उन्हें लगता था कि बिली का फ्यूचर वहाँ पर काफ़ी अच्छा बन जाएगा। वहाँ पर वो as a dirt wiper start करेगा और धीरे धीरे वो एज ग्रीसर की पोस्ट पे पहुँच जाएगा। वैसे तो बिली बिल्कुल भी वो जॉब एक्सेप्ट नहीं करना चाहता था, बट उन दिनों लोकोमोटिव शेड में जो भी काम करते थे उन्हें बहुत रॉयल माना जाता था। बिली के ही घर के पास एक नेबर रहता था जिनका नाम था अल्फ एगर। वो एक इंसान को जानता था जिसका नाम है टॉम पेटी, और टॉम पेटी लोकोमोटिव शेड के बॉस को जानता था जिसका नाम है मिस्टर बिडवेल। और वो इसीलिए अल्फ अगर बोलता है कि वो टॉम से बात कर सकता है ताकि वो लोकोमोटिव शेड के बॉस से बात कर सके।
बिली के जॉब के लिए। उसके बाद आ, कुछ देर में अल्फ अगर बिली को आके बताता है कि वैसे तो सारी चीज़ें फिक्स्ड हैं बट आपको खुद को ही जाकर उनसे बात करनी पड़ेगी क्योंकि वहाँ के जो भी वो वहाँ के जो बॉस है यानी कि मिस्टर बिडवेल उन्हें नहीं पसंद कि कोई दूसरे को सजेस्ट करे। उसके बद उसके बदले उन्हें ये पसंद है कि आप खुद के लिए खुद जाओ और खुद के बारे में बताओ कि मुझे ये जॉब करनी है। बिली बिली फ़र्स्ट टाइम वहाँ पर बिली फ़र्स्ट टाइम किसी जॉब के लिए जा रहा था तो वो काफ़ी नर्वस था। अल्फ बता अल्फ बताता है कि उन उसे इंटरव्यू देते वक्त क्या क्या चीज़ें ध्यान में रखनी है। वो बोलता है कि आपको अपने हाथ पॉकेट में नहीं रखना है, साथ ही में आपको अपने शोल्डर्स स्ट्रेट रखने हैं और आपको मम्बल नहीं करना है यानी बड़बड़ाना नहीं है। जो भी बातें करनी है वो क्लियर और लाउड वॉइस में बात करनी है। और साथ ही में आपको अपने चेहरे पे एक रियल गुड स्माइल अपने चेहरे पे रखनी है क्योंकि मिस्टर बिडवेल को ऐसे ही लोग पसंद है। मिस्टर बिडवेल को सैड दिखने वाले लोग बिल्कुल नहीं पसंद हैं। और इसीलिए आल्फ बिली के पेरेंट्स को बोलता है कि आप इनसे रिहर्सल करा के ले लीजिए ताकि वहाँ पर वो जब जाएंगे तब बिली अच्छे से इंटरव्यू दे सके। तो उसकी रिहर्सल स्टार्ट की जाती है, उसे उसके पेरेंट्स बताते हैं कि आपको कैसे रहना है, मतलब रिहर्सल करवाई जाती है। और साथ ही में उसके बाद मंडे आता है जब बिली मिस्टर बिडवेल को मिलने जाते हैं। बिली काफ़ी नर्वस रहता है, वो ऑफिस के रास्ते तक रिहर्सल करते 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 जाता है और जैसे ही वो ऑफिस पहुंचता है तो वो बिल्कुल जिस जिस तरीके से रिहर्सल कराई गई थी उस तरीके से उसी तरीके से बात करता है और उसे ऐसा लगता है कि मैंने जिस तरीके से रिहर्सल करवाई गई थी मैंने सारी चीज़ें सही से की है तो शायद ये बंदा मेरे से इम्प्रेस हो चुका होगा। बट बाद में उसे पता चलता है कि जो हमारे सामने बैठा था जिससे मैं अब तक बात कर रहा था वो बॉस ना होकर वो एक स्वीपर है। और ये जानते ही उसकी एनर्जी काफ़ी कम हो जाती है, वो काफ़ी नर्वस हो जा हो, हो, हो जाता है। और जब मिस्टर बिडवेल उनके बिली के सामने इस रियलिटी में आते हैं तो वो मम्बलिंग स्टार्ट कर देता है, उसके हाथ अपने आप पॉकेट में चले जाते हैं, उसकी आवाज़ वीक हो जाती है, वो घबरा जाता है। और वो घबराते घबराते ही पूछता है कि क्या आपको किसी भी किसी भी पोस्ट के लिए किसी लड़के की ज़रूरत है क्या लोकोमोटिव शेड में? तो मिस्टर बिडवेल बोलते हैं, नहीं, हमें किसी भी बंदे की ज़रूरत नहीं है। और इस वक्त बिली अपना सारा करेज इकट्ठा करके, अपनी सारी हिम्मत जुटाकर मिस्टर बिडवेल को बोलता है कि मुझे भी किसी भी कीमत पे आपकी जॉब नहीं चाहिए, और वो वहाँ से निकल जाता है। उसे पता था कि इस इस बा, ये बात बोलने के बाद उसे बिल्कुल भी जॉब मिलना नहीं वाली है। बट शाम में ही उसका पड़ोसी यानी कि अल्फ आता है उनके घर में, बिली के घर में, और मिस्टर बिडवेल ने उन, उसे क्या संदेश भेजा है वो बताता है कि कल से, कल सुबह से बिली को उस जॉब पे ज्वाइन होने के लिए बुलाया गया है। और इस तरीके से बिली को जॉब मिल जाती है। अपनी फेक स्माइल या दिखावा करके या फिर ये जता करके मैं कितना अच्छा हूँ, मैं कितना डिसिप्लिन्ड हूँ, ये सारी चीज़ें फॉलो करके उसे जॉब नहीं मिली है। उसे जॉब क्यों मिली? क्योंकि उसे, उसने ऑनेस्टी दिखाई, उसने जो उसके आँखों, जो उसके मन में था वो उसने बोल दिया और उसके आँखों में वो चमक थी जो कि मिस्टर बिडवेल ने पहचान ली और इसीलिए उसे वो जॉब मिली। तो ये था आपका नॉन वर्बल कम्युनिकेशन स्किल्स, जिसमें आपको दिखाया गया है कि आपको किस तरीके से नॉन वर्बल कम्युनिकेशन यहाँ पर हुआ और वो मिस्टर बिडवेल ने पहचान लिया कि हाँ ये बंदा सही है। Only through his eyes, Billy के आइज़ से ही उसने स्पार्क देख लिया और उस वजह से उसकी जॉब लग गई। अब नेक्स्ट है आपका रिटन कम्युनिकेशन स्किल्स, जिसमें आपको स्टोरी दी है गेटमैन्स गिफ्ट की, जो कि लिखी है आर के नारायण ने। गेटमैन्स गिफ्ट ये स्टोरी है गोविंद सिंह की, जो कि एक्स सर्विस मैन है, जो कि एक गेट कीपर थे एक इंग्लिश कंपनी में, बट अब वो रिटायर्ड हो चुके हैं, इसलिए उनकी जॉब काफ़ी पसंद थी। वो खाकी यूनिफॉर्म में काफ़ी स्मार्ट दिखते थे। जब भी साहिब की कार आती थी तो वो आ, गेट खोलते थे और साथ ही में एक मिलिट्री सैल्यूट भी देते थे उनको। बट अब वो रिटायर हो चुके थे। उन्होंने उनके पच्चीस साल की जॉब काफ़ी अच्छे से करी कंपनी में। उसके बाद उन्हें रिटायरमेंट मिल चुकी थी और उन्हें पेंशन मिलती थी बारह रुपए की हर महीने। तो वो हर महीने महीने की एक तारीख को वो जाते थे और वहाँ से पेंशन लेके आते थे और साथ में उनकी वाइफ भी थोड़ा बहुत कमा लेती थी। एक पर एक दिन क्या हुआ, जब मिस्टर सिंह बैठे थे, मतलब गोविंद सिंह बैठे थे, तभी उन्हें एक न्यू डिस्कवरी हुई कि उनके अंदर एक और कला है जिससे वो कुछ और पैसे कमा सकते हैं। एक बार एक छोटी बच एक छोटा बच्चा आया उनके पास और उन्होंने और उस बच्चे ने उसे गोविंद सिंह को डॉल दी, एक टूटी हुई डॉल दी जिसका जिसे उसे रिपेयर करने के लिए बोला गया। और उसने उस डॉल को रिपेयर करके दिया और यहाँ पर उसे पता चला कि वो एक वो डॉल्स भी बना सकता है। और इसीलिए उसने स्टार्ट किया छोटे छोटे डॉल्स बनाना और लोग काफ़ी उसे एडमायर भी करते थे कि काफ़ी अच्छी डॉल्स आप बना लेते हो। और फिर उसने डिसाइड किया कि वो एक ऐसा मॉडल बनाएगा साहिब के लिए, मतलब कंपनी के जो साहिब थे जहाँ से वो पेंशन लेने जाता था, उनके लिए एक डॉल, एक मॉडल बनाएगा और वो उन्हें एज अ गिफ्ट देगा। तो वो जाकर वहाँ पर अकाउंटेंट के पास वो गिफ्ट रख के आता है ताकि वो साहिब को पहुँचा सके। बट कुछ ही दिनों बाद उसे एक रजिस्टर्ड लेटर मिलता है और उसे ऐसा लगता है कि उस लेटर में उसके पेंशन स्टॉप करने की खबर होगी और इसीलिए वो काफ़ी डर जाता है। वो उस लेटर को खोलने की बिल्कुल भी इच्छा नहीं रखता है। उसे वो लेटर खो बिना खोले ही उसमें क्या लिखा है ये जानने की इच्छा रहती है। तो वो अपने वाइफ को बोलता है कि क्या तुम इसे पढ़ के मुझे बता सकती हो उसमें क्या लिखा है? तो वो वाइफ भी नहीं पढ़ना, वाइफ भी उसकी इस हालत को देखकर काफ़ी स्ट्रेस्ड रहती है और इसी लेटर की वजह से उसे काफ़ी चिंता बढ़ जाती है और उस वजह से वो पागलों के जैसे बिहेव करने लग जाता है। और एक दिन वो स्ट्रीट लाइट्स तोड़ देता है, जिसकी वजह से पुलिस उसे अरेस्ट कर देती है और उस वक्त तक भी उसने लेटर खोला नहीं होता है। और जब वो पुलिस स्टेशन जा रहा होता है तभी उसे अकाउंटेंट मिलता है कंपनी का, जो उसे बताता है, जो गोविंद सिंह को बताता है कि उस लेटर में क्या लिखा था। और उस लेटर में लिखा था कि जो आर्टिस्टिक मॉडल गोविंद सिंह ने साहिब के लिए बनाए थे वो साहिब को बहुत पसंद आए और इसीलिए उन्होंने उस मॉडल्स के लिए उन्हें हंड्रेड रुपीज़ का इनाम दिया है। और साथ ही में वो लेटर ओपन करके उसे वो चेक देते हैं। तो और उसके बाद से फिर गोविंद सिंह ने कभी भी टॉयज़ नहीं बनाए। तो इस स्टोरी में यही दिखाया है कि किस तरीके से सिंप्लिसिटी और लॉयल्टी दिखाई है गेटमैन की। तो हमारा सप्लीमेंट्री इंग्लिश का रिवीजन कंप्लीट होता है। आपको कोई भी डाउट हो तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें। अपने दोस्तों के साथ इसे ज़रूर शेयर करें। Thank you so much and all the best for your exams.